Class 11 chapter number 14 quadratic equation RD Sharma exercise 14.1 का क्वेश्चन नंबर 16 है। Solve the following quadratic equation, solve the following quadratic. ठीक है, तो हमको सॉल्व करना है। सॉल्व करने का मतलब हमको x की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो आप यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट करने की कोशिश करो। तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा थर्टीन एक्स स्क्वायर। ठीक है, क्या बनेगा, थर्टीन एक्स स्क्वायर। आप मिडिल टर्म को ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए। तो आपको ऐसा कोई भी दो नंबर नहीं मिलेगा जिसका प्रोडक्ट, मतलब जिसका प्रोडक्ट ये बने और उनको सम करने पर ये बन जाए, ऐसा नहीं मिलेगा कोई भी, जिससे आप कोई भी पॉसिबल नहीं। तो आप यहाँ पे क्या करो, देखिए यहाँ पे आप मिडिल टर्म स्प्लिट तो नहीं होगा, तो आप क्या करो, यहाँ पे क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा दो। क्या करो, क्वाड्रेटिक। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है a x square plus b x plus c equal to zero. ठीक है, तो क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है x equal to minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a. ठीक है, आप कंपेयर करो, आप कंपेयर करो, ए क्या है, ए है थर्टीन, बी है सेवन और सी है वन। ठीक है, तो x हो जाएगा x equal to minus b, b क्या है seven plus minus square root of b square, b square मतलब सेवन का square minus four a c, a है थर्टीन और सी है वन अपॉन में टू ए, ए है थर्टीन। ठीक है, x equal to minus seven plus minus square root of seven का square forty nine minus thirteen into four, thirteen into four क्या हो जाएगा, फिफ्टी टू हो जाएगा, अपॉन में thirteen into two twenty six. ठीक है, x equal to minus seven plus minus square root of forty nine minus fifty two minus three upon twenty six. ठीक है, this x equal to minus seven plus minus, देखिए square root of minus three है तो आप इसको क्या लिख सकते हो, माइनस वन इंटू थ्री, और दोनों पे पावर अलग अलग कर सकते हो, ऐसा कर सकते हो। अब देखो square root of minus one क्या हो जाएगा, आयोटा हो जाएगा, और ये हो जाएगा रूट थ्री। तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हो, रूट थ्री आयोटा अपॉन में ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, अब आप क्या करो, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, तो x equal to minus seven upon twenty six plus minus root three upon twenty six iota. ठीक है, तो देखो आपको x की वैल्यू निकालनी थी, ठीक है, तो आपका निकल गया x की वैल्यू, आप देख लो एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, two x square plus x plus one equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे पहले देख लो कि अगर मिडिल टर्म स्प्लिट होगा तो हम क्वाड्रेटिक फार्मूला नहीं लगाएंगे, अगर नहीं होगा तो लगाएंगे। तो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था कि ये जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है एक्सरसाइज फोर पॉइंट, इसमें किसी में भी मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होने वाला है। क्या नहीं होने वाला? मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होगा। आप चेक करके देखना चाहते हो करके दिखा देता हूँ। आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या बनेगा टू एक्स स्क्वायर। आप एक्स को ऐसा दो टर्म में स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए, कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए। तो आप एक्स को ऐसा कुछ भी स्प्लिट नहीं कर पाओगे जिनका प्रोडक्ट ये बने। तो आप क्या करोगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा दो, ठीक है। आप चाहो तो चेक करके देख सकते हो, ठीक है। Two x square plus x plus one equal to zero. आप इससे कंपेयर करो, ए क्या है आपका, ए है टू, बी क्या है, बी है वन और सी है वन, ठीक है। अब आप रिप्लेस कर दो इसमें, इस क्वाड्रेटिक फार्मूला में, तो आपका x हो जाएगा x equal to minus b minus one plus minus square root of b square, b क्या है वन, वन का square minus four a c, four a two और सी वन अपॉन में टू ए, ए क्या है आपका टू है, ठीक है। तो x equal to minus one plus minus square root of one का square one minus four into two eight upon two into two four हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक अब आप देखो x equal to minus one plus minus square root of one minus eight, ये क्या हो जाएगा माइनस सेवन हो जाएगा। अच्छा, square root of minus seven को हम क्या लिख सकते हैं, square root of minus one into seven. अब दोनों पे पावर अलग अलग कर सकते हैं, square root of minus one into square root of seven. अब आप देखो square root of minus one क्या हो जाएगा, square root of minus one ये आयोटा हो जाएगा और ये हो जाएगा रूट सेवन और अपॉन में फोर हो गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा x equal to minus one plus minus square root of minus one iota root seven upon four, ठीक है। X equal to, आप इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, ये हो जाएगा minus one upon four plus minus iota root seven upon four, ठीक है, ठीक है। यहाँ तक अब देखो आपके एक्स की वैल्यू निकल गई तो यही आपका हो जाएगा सोल्यूशन, ठीक है ना। अब देख लो एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, root three x square minus two minus root two x plus three root three equal to three. ठीक है, आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा थ्री रूट थ्री और ये हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर। आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे क्या हो जाएगा, three root three into root three, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू थ्री और ये एक्स स्क्वायर, तो नाइन एक्स स्क्वायर। तो आप इसको कैसे स्प्लिट करोगे, नहीं स्प्लिट कर पाओगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो इसलिए आप यहाँ पे क्या करो, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा दो। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, a x square plus b x plus c equal to zero. X equal to minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a. ठीक है, अब आप कंपेयर करो, ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा रूट थ्री, बी हो जाएगा माइनस रूट टू और सी हो जाएगा थ्री रूट थ्री। ठीक है, तो हम यहाँ पे लगा दो root three x square minus root two x plus three root three equal to zero, तो एक्स हो जाएगा माइनस बी, तो हो जाएगा minus minus root two plus minus square root of b square minus root two का square minus four a c, four a और ये सी, ठीक है ना, अपॉन में two a, two into root three. X equal to ये हो जाएगा root two plus minus square root of minus two का स्क्वायर टू माइनस थ्री और ये root three into root three nine, nine into four thirty six upon में टू रूट थ्री, तो एक्स हो जाएगा root two plus minus square root of minus thirty four. अब आप देखो square root of minus thirty four को आप क्या लिख सकते हो, square root of minus one into thirty four. अब आप दोनों पे पावर अलग अलग कर सकते हो। ठीक है, अब देखो ये हो गया square root of thirty four, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम आयोटा बोलते हैं, तो ये आयोटा हो जाएगा अपॉन में टू रूट थ्री, तो ये हो जाएगा x equal to root two plus minus ये हो जाएगा root thirty four iota upon two root three. ठीक है, अब आप क्या करो, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, x हो जाएगा root two upon two root three plus minus square root of thirty four upon two root three iota. ठीक है, ये आपकी एक्स की वैल्यू हो जाएगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है question number twenty one, Root two x square plus x root two equal to zero, ठीक है। आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये बन जाएगा root two into root two, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। आप इसको ऐसा स्प्लिट करो कि इनका प्रोडक्ट ये बन जाए। तो देखो आपके पास x है तो आप इसको क्या लिख सकते हो, टू एक्स माइनस एक्स, और आप ये सोच रहे हो तो गलत, क्यों? देखो आप टू एक्स माइनस एक्स करोगे तो x तो आ जाएगा, लेकिन आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो जरा, ये क्या बन रहा है minus two x square, two x into minus x, ये हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, और आपको चाहिए क्या था टू एक्स स्क्वायर, इसलिए ये गलत हो जाएगा, तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। आप देख लेना मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होगा, तो आप मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होगा तो क्या करो, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाओ, क्या होता है a x square plus b x plus c equal to zero. तो एक्स यहाँ पे क्या होता है minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a, ठीक है। आप कंपेयर करो root two x square plus x plus root two equal to zero, a क्या है आपका, ए है रूट टू, बी वन है और सी क्या है रूट टू, ठीक है। तो x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा minus b minus root two plus minus square root of b square, root two का square minus four a c, a है रूट टू और सी भी है रूट टू, ठीक है ना, अपॉन टू ए, ए क्या है रूट, तो हो जाएगा x equal to minus root two plus minus square root of root two का square two minus root two into root two, ये टू हो जाएगा और टू को फोर से मल्टीप्लाई करोगे एट हो जाएगा, ये हो जाएगा टू रूट टू, ये हो जाएगा x equal to minus root two plus minus, ये हो जाएगा square root of minus six. अब आप square root of minus six को क्या लिख सकते हो, square root of minus one into six. अब दोनों पे पावर अलग अलग लगाओ, square root of minus one into square root of six, ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ सिक्स और इसके जगह आप लिख दो आयोटा, ठीक है, अपॉन में टू रूट टू, तो ये हो जाएगा x equal to minus root two plus minus square root of six iota upon में टू रूट टू। अच्छा, अगर आप रूट सिक्स को लिखना चाहो तो क्या लिख सकते हो, थ्री इंटू टू, और दोनों पे अलग अलग पावर लगाओ तो ये हो जाएगा root three into root two, तो हो जाएगा x equal to minus root two plus minus root six को हम लिख सकते हैं root three into root two iota upon two root two.
आप अब ऊपर से रूट टू कॉमन करो, रूट टू कॉमन करोगे minus one plus minus square root of three iota upon two root two, इससे ये क्या आंसर। अब आप क्या करो, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, minus one by two plus minus square root of three by two, ये आपकी एक्स की वैल्यू हो गई। ठीक है, आप देख लो एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है x square plus x plus one upon root two. ठीक है ना, अब आप क्या करो, x square plus x plus one upon root two equal to zero. अब आप एलसीएम लो, इन इसको इधर, इसको इधर, तो ये हो जाएगा root two x square plus root two x plus one upon root two equal to zero. ठीक है, अब आप क्या करो, इसको इधर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा root two x square plus root two x plus one equal to zero. ठीक है, अब अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या बनेगा, रूट टू एक्स स्क्वायर, यही बनेगा। ठीक है ना, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या बनेगा, रूट टू एक्स स्क्वायर बनेगा। अच्छा, अब मिडिल टर्म को ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे देखो ना रूट रूट एक्स ऑलरेडी है, तो आप इसको ऐसा स्प्लिट नहीं कर पाओगे। जैसे अगर आप चाहो तो ऐसा स्प्लिट कर सकते हो कि two root two, two root two x minus root two x, two में से वन गया, वन बच जाएगा, ठीक है ना। लेकिन आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा minus root minus four x square बन जाएगा। तो नहीं, मिडिल टर्म स्प्लिट तो नहीं होगा, आप चेक कर लेना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाऊँ। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, a x square plus b x plus c equal to zero. X क्या होता है, minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a. ठीक है, आप कंपेयर करो, ए क्या है, ए है रूट टू, बी क्या है रूट टू, सी क्या है वन। हम देख लो यही है ना, ठीक है। अब आप फॉर्मूला लगा दो, x equal to minus b minus root two plus minus square root of b square, b क्या हो जाएगा root two square minus four a c, a है वन, सॉरी ए है रूट टू और सी है वन, अपॉन में टू ए, ए क्या है रूट टू।
ठीक है, ये हो जाएगा x equal to minus root two plus minus square root of root two का स्क्वायर टू माइनस, ये हो जाएगा four root two, four root two upon में two root two, x equal to minus root two plus minus. अब आप यहाँ से टू कॉमन करो, टू कॉमन करोगे तो ये हो जाएगा one minus two root two, ये होगा ना, हम्म, ठीक है, अपॉन में टू रूट टू। हम यहाँ से भी रूट टू बाहर कर लो, ये हो जाएगा x equal to minus root two plus minus root two square root of one minus two root two upon में टू रूट टू। आप रूट टू कॉमन करो, root two minus one plus minus plus minus square root of one minus two root two upon में टू रूट टू, इससे ये क्या, आप देखो one minus two root two क्या है, one minus two root two क्या है, ये जो है ना ये नेगेटिव वैल्यू है, ये क्या है, नेगेटिव वैल्यू है। आप देखो वन माइनस रूट टू क्या होता है, one point four one something यही होता है। आप इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा टू पॉइंट समथिंग, ठीक है ना, और वन माइनस करोगे टू पॉइंट समथिंग ये हो जाएगा minus one point something. Minus one क्या है, नेगेटिव है, तो ये वाला जो है ना नेगेटिव है। तो आप या हमेशा याद रखना कि रूट के अंदर कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। तो आप इसको क्या करो, नेगेटिव को कॉमन ले लो, x equal to minus one plus minus square root of minus common लिया, ये हो जाएगा रूट टू माइनस वन। अच्छा, आपको पता है कि square root of minus one, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं ना, रूट टू माइनस वन लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब दोनों पे पावर अलग अलग कर दो, ठीक है, और ये क्या हो जाता है, ये आयोटा हो जाता है, तो ये हो जाएगा x equal to minus one plus minus two root two minus one iota upon two, ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी। अब देख लो एक बार, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 है, x square plus x upon root two plus one equal to zero, ठीक है।
X square plus x upon root two plus one equal to zero. आप एलसीएम लो, ये हो जाएगा root two x square plus x plus root two equal to zero, ठीक है। अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या बनेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे root two into root two, two x square हो जाएगा। अब आप मिडिल टर्म को कुछ ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए। तो एक्स को आप क्या लिख सकते हो, टू एक्स माइनस एक्स, लेकिन उनका प्रोडक्ट क्या बन जा रहा है, माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो हम देखना मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होगा। जब मिडिल टर्म स्प्लिट ना हो तो आपको क्या करना होता है, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाना होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, यही होता है। आप कंपेयर करो, ए क्या है हमारा, ए हो जाएगा रूट टू, बी, बी क्या है वन, अब देखो सी क्या है, सी है रूट टू, ठीक है। ये हो गया, आप लगा दो x equal to minus b, b है माइनस सॉरी वन, तो हो जाएगा minus one square root of b square, b क्या है वन, वन का square minus four a c, four a है रूट टू, सी है रूट टू, ठीक है, अपॉन में टू ए, ए है रूट टू, ठीक है। X equal to minus one plus minus square root of one का square one minus four root two into root two, ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ये हो गया टू, तो फोर इंटू टू एट हो गया, तो यहाँ पे एट लिख दो आप, एट, ये हो जाएगा टू, ठीक है। अब देखो one minus eight, square root of one minus eight क्या हो जाएगा, square root of one minus eight minus seven हो जाएगा, ठीक है। आप इसको क्या लिख सकते हो, माइनस वन इंटू सेवन, ऐसा ही लिख सकते हो ना, ठीक है ना। अब आप दोनों पे पावर अलग अलग कर दो, square root of minus one into square root of seven, square root of minus one ये आयोटा हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट सेवन, ठीक है। तो हो जाएगा x equal to minus one plus minus iota root seven upon में टू रूट टू, ठीक है। अब आप इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, तो हो जाएगा x equal to minus one upon two root two plus minus iota root seven upon two root two, ठीक है। ये लो, ये आप एक्स की वैल्यू निकल गई, आप देख लो एक बार।
Next question number twenty four है, square root of five x square plus x plus square root of five, ठीक है ना, इक्वल टू जीरो। अब आप देखो इन दोनों का प्रोडक्ट करो, root five x square plus x plus root five equal to zero, ठीक है। आप इन दोनों का प्रोडक्ट करो, क्या बनेगा, फाइव एक्स स्क्वायर बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा, फाइव एक्स स्क्वायर। अब आप मिडिल टर्म को ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए, ऐसा मतलब आप इसको दो टर्म में ऐसा लिखो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए। ऐसा पॉसिबल नहीं है, हम एक्स को इस ऐसा स्प्लिट नहीं कर सकते जिसका प्रोडक्ट ये बन जाए। आप चेक करके देख लेना, नहीं बनेगा। तो जब नहीं बनता है तो हम क्या करते हैं, क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज करते हैं। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, a x square plus b x plus c equal to zero. यहाँ पे एक्स का फॉर्मूला बनता है minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a, ठीक है। आप देखो ए क्या है, ए है रूट फाइव, बी क्या है वन और सी क्या है रूट फाइव, ठीक है। अच्छा, तो ये हो जाएगा x equal to minus b minus one plus minus square root of b square, b क्या है वन का square minus four a c, a है रूट फाइव और सी भी है रूट फाइव, अपॉन में टू ए, ए है रूट फाइव, ठीक है। ये हो जाएगा x equal to minus one plus minus square root of one का स्क्वायर वन माइनस, अब देखो root five into root five, five हो जाएगा, और फाइव को आप जब फोर से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया माइनस ट्वेंटी अपॉन में टू रूट फाइव, ठीक है ना। X equal to minus one plus minus, ये हो जाएगा one minus twenty, one minus twenty क्या हो जाएगा माइनस नाइनटीन, अच्छा, और अपॉन में टू रूट फाइव, ठीक है। अब देखो square root of minus nineteen है, आप इसको क्या लिख सकते हो माइनस वन इंटू नाइनटीन, ऐसा लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो, ठीक है। तो आप दोनों पे पावर अलग अलग कर दो, ये हो जाएगा square root of minus one और ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ नाइनटीन, ठीक है। Square root of minus one क्या होता है आयोटा, और ये हो जाएगा रूट नाइनटीन, ठीक है ना। अब देखो x equal to minus one minus one plus minus, ये हो जाएगा square root of nineteen upon iota upon two root five, ठीक है। ये हो जाएगा x equal to minus one, अब आप क्या करो इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, ये हो जाएगा minus one upon two root five plus square root of nineteen upon two root five iota, ठीक है।
यही एक्स की वैल्यू हो गई, आप देख लो एक बार। नेक्स्ट, नेक्स्ट है question number 25, minus x square plus x minus two equal to zero, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या बनेगा, minus x square plus x minus two equal to zero. इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। अब आप मिडिल टर्म को ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए। तो आप ऐसा, जैसे आप अगर कोशिश करके देख लो, देखो आप टू एक्स माइनस एक्स करोगे, देखो two x minus x, x तो हो जाएगा, लेकिन आप इनका प्रोडक्ट करो two x into minus x, two x into minus x, ये क्या बन रहा है, माइनस टू एक्स स्क्वायर, लेकिन बनना क्या चाहिए, टू एक्स स्क्वायर। तो आप देखो यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं हो रहा है, तो आप यहाँ पे क्या करो, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा दो, ठीक है। आप कंपेयर करो, ए क्या है आपका, इस इक्वेशन से कंपेयर करो, ए है आपका माइनस वन, बी है क्या, बी है वन और सी है माइनस टू, ठीक है। आप लगाओ x equal to, x equal to minus one, minus one plus minus square root of b square, minus one का स्क्वायर वन है ना यार, हाँ वन है, हम्म, वन का square minus four a minus one और सी माइनस टू, ठीक है ना, अपॉन में two a minus one, x equal to minus one plus minus square root of one का स्क्वायर वन। अब देखो minus two into minus one two और टू इंटू फोर एट हो गया, अपॉन में, अपॉन में माइनस टू, ठीक है। X equal to minus one plus minus square root of one minus eight minus seven upon minus two, ठीक है। अब आप देखो square root of minus seven को आप क्या लिख सकते हो, square root of minus one into seven. अब दोनों पे पावर अलग अलग करो, ये हो जाएगा square root of minus one into square root of seven, ठीक है। अब देखो square root of minus one क्या होता है, आयोटा, ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ सेवन। तो अब यहाँ पे क्या लिख सकते हो, x equal to minus one plus minus root seven iota upon minus two, ठीक है। इसको इसके नीचे और इसको इसके नीचे, या फिर आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप यहीं पे रहने दो, ये आपका सॉल्यूशन, ठीक है। आप देख लो एक बार।
Next question number twenty six है x square minus two x plus three by two equal to zero, ठीक है। X square minus two x plus three by two equal to zero. आप एलसीएम लो, क्या हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई होगा two x square minus four x plus three equal to zero, ठीक है। अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा सिक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर। आप इसको ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए, तो हमको माइनस फोर एक्स को स्प्लिट करना है। तो आप कोशिश करके देख लो स्प्लिट नहीं होगा। तो हम यहाँ पे जब स्प्लिट ना हो तो क्या करते हैं, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, a x square plus b x plus c equal to zero के लिए क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है x equal to minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a, ठीक है। कंपेयर करो, ए होगा टू, बी हो जाएगा माइनस फोर और सी हो जाएगा थ्री, ठीक है। अब आप देखो x के जगह b, sorry sorry minus b, b है minus four plus minus square root of b square, तो माइनस फोर का square minus four a c, four into two into three upon में टू ए, ए है टू, ठीक है। तो x equal to minus minus plus four minus four का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस, अब देखो थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और आप जब सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा minus sorry six into four twenty four upon four, ये हो जाएगा equal to x equal to four plus minus square root of minus eight upon four, ठीक है ना। अब आप देखो square root of minus eight को आप क्या लिख सकते हो, square root of minus one into eight, दोनों पे पावर अलग अलग करोगे तो ये हो जाएगा square root of minus one into square root of, ठीक है। Square root of minus one को हम आयोटा बोलते हैं और रूट एट को टू रूट टू लिख सकते हैं। अब कैसे आप देखो, अब इसको एट को फोर इंटू टू लिख सकते हो ना, और फोर बाहर आएगा रूट के तो क्या आ जाएगा, टू आएगा बाहर, और ये हो जाएगा रूट टू अंदर आ जाएगा तो हो जाएगा टू रूट, ठीक है। X equal to four plus minus, इसके जगह हम लिख रहे हैं root two root two iota upon में फोर, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, तो ये जाएगा x equal to four upon four plus minus two root two upon four, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, और फिर इससे ये कैंसिल हो जाएगा, one plus minus one by root two iota, ये हो गई एक्स की वैल्यू। अब देख लो एक बार, Next next question number twenty seven, three x square minus four x plus twenty upon three equal to zero. ठीक है, अब आप क्या करो, एलसीएम लो, three x square minus four x plus twenty upon three equal to zero. LCM लोगे, ये इधर मल्टीप्लाई होगा नाइन एक्स स्क्वायर, ये यहाँ पे भी minus twelve x plus twenty equal to zero upon में थ्री, इस थ्री को उधर शिफ्ट करती हो जाएगा nine x square minus twelve x plus twenty equal to zero. ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को क्या बनेगा वन एटी एक्स स्क्वायर। अब आप मिडिल टर्म को ऐसा स्प्लिट करो कि उनका प्रोडक्ट ये बन जाए, तो आप देख लो पॉसिबल नहीं होगा मिडिल टर्म को स्प्लिट करना, आप चेक कर लेना। तो यहाँ पे क्या करो, सीधे क्वाड्रेटिक फार्मूला अप्लाई करो। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या है, यही है, आप कंपेयर करो, ए है नाइन, बी है माइनस ट्वेल्व और सी है ट्वेंटी। ठीक है, यही है। X equal to minus b, ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व का minus twelve plus minus b square, b हो जाएगा माइनस ट्वेल्व का square minus four a c, a है नाइन और सी है ट्वेंटी अपॉन में टू ए, ए हो जाएगा नाइन। ठीक है, तो हो जाएगा एक्स इक्वल टू ये माइनस और ये minus plus twelve upon square root of twelve का स्क्वायर वन फोर्टी फोर। आप मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी इंटू नाइन, ये हो जाएगा वन एट्टी, और वन एट्टी को आप फोर से मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा सेवन ट्वेंटी। ठीक है ना, यहाँ पे आप लिख दो seven twenty upon two into nine eighteen. ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, अब क्या करो, x equal to twelve plus minus square root of seven twenty minus one forty four, ये हो जाएगा minus five seventy six upon eighteen. अब देखो इसको आप क्या लिख सकते हो, minus one into five seventy six, दोनों के पावर अलग अलग करो, minus one into square root of five seventy six, इसको तो आप आयोटा बोल देंगे, square root of five seventy six twenty four हो जाता है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर आयोटा। तो x equal to twelve plus minus, इसके जगह हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फोर आयोटा अपॉन में एटीन। अब आप क्या करो, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, twelve upon eighteen plus minus twenty four upon eighteen iota, ठीक है, ये हो जाएगा टू सिक्स के टेबल से कैंसिल कर रहे हैं, टू और थ्री ये हो जाएगा फोर और थ्री, तो x equal to two by three plus minus four by three iota. हम देख लो एक बार, ठीक है।